नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel online knowledge world में। आज झारखंड व्यक्तित्व परिचय का थर्टीन्थ पार्ट मैं पढ़ाऊंगा कार्तिक उरांव को लेके। ठीक है, एक महान व्यक्तित्व जो झारखंड की धरती पे जन्म लिए, कार्तिक उरांव। बस वीडियो लास्ट तक देखते रहें, आपको अक्षरक्ष जैसे बताऊंगा वैसे याद होता जाएगा। मैं इस तरह नहीं बताता हूँ यहाँ का कहानी इम्पोर्टेंट ये वो, मैं कनेक्ट करके बताता हूँ हर एक चीज़। बस धैर्य रख के रात अंत तक देखते रहिए, ठीक है। और इससे पहले बारह वीडियो जो अपलोड हो गया है उसे भी आप देख सकते हैं अगर आप लोगों को मन हुआ तो। चलिए कार्तिक उरांव से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इसका जन्म कार्तिक उरांव होने का वजह था, कार्तिक पूर्णिमा के दिन इसका जन्म हुआ था। इम्पोर्टेंट नहीं है फिर भी पढ़ लीजिए। इसकी जन्म उन्नीस सौ चौबीस में हुई, मृत्यु इक्यावन में हुई, ठीक है। ये भी याद करने की ज़रूरत नहीं है, मेरे ख्याल से नहीं पूछेगा जन्म इनके, ठीक है। चलिए फिर भी याद कर लीजिए अगर आप बहादुर स्टूडेंट हो तो। जन्म स्थान याद करना बहुत ज़रूरी है। देखिए जन्म स्थान गुमला जिला, करौंदी ब्लॉक, करौंदी, और गांव का नाम था लीटा टोली। वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, लीटा टोली। ये लीटा टोली बहुत इंपॉर्टेंट, भले ये सब याद रखें या ना रखें, ठीक है। और तीन क्वेश्चन आते हैं जिसका जो महान व्यक्तित्व झार-, झारखंड के गुमला में पैदा हुए। गुमला में तीन महान व्यक्तित्व पैदा हुए दोस्तों, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए तीनों को याद कर लीजिए, तीनों गुमला जिला वाला, ठीक है। एक आप जानते हैं अल्बर्ट एक्का, एक्का का जानते हैं अल्बर्ट एक्का, जो एकलौता है जिसे झारखंड में परमवीर चक्र मिला है। इनका जन्म हुआ है डुमरी ब्लॉक और जरी गांव में हुआ था। एक और फ्रीडम फाइटर थे दोस्तों जिसको कहते हैं तेलंगा खड़िया, ठीक है, तेलंगा खड़िया, इसे भी आपको याद करना पड़ेगा। ये तीनों एकदम बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये सिसई ब्लॉक, सिसई ब्लॉक का नाम था और गांव का नाम था मुर्गू गांव, मुर्गू। ये तीनों तो आपको ये जे स्टूडेंट याद रखना ही है, ठीक है। एक दूसरे से कनेक्टेड है, इसीलिए मैं पढ़ाता हूँ। और मैं जो भी पढ़ाता हूँ देखिएगा एक दूसरे से सब कुछ कनेक्टेड होता है। कनेक्टेड चीज़ बहुत जल्दी याद होते हैं। एक ईंटा मकान नहीं बना सकता, लेकिन सारे को कनेक्ट कर दीजिए मकान बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन क्या होता है। अगला क्वेश्चन इससे बन रहा है कि ये पेशे से क्या थे, ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। पेशे से ये इंजीनियर थे दोस्तों, ठीक है, इंजीनियर थे और ये लन-, इंजीनियरिंग लंदन से किए थे, इंजीनियर थे, ठीक है, वो लंदन से इंजीनियरिंग की पढ़ाई किए थे और जॉब भी लंदन में किए, इंग्लैंड में। और 9 साल इन्होंने लंदन में बिताया। लंदन में बिताया तो दोस्तों ये इसका एक बहुत बड़ा योगदान है। उस समय का सबसे बड़ा ऑटोमेटिक पावर स्टेशन उस समय का, ठीक है, ये 1959 की बात है, ठीक है, उस समय का सबसे बड़ा ऑटोमेटिक मैटिक न्यूक्लियर पावर स्टेशन। देखिए न्यूक्लियर पावर स्टेशन तब इसने बना दिया था, इंजीनियर था, automatic nuclear power station, power station का स्ट्रक्चर, इंजीनियर है, स्ट्रक्चर बनाएगा, ये सिविल इंजीनियर था, स्ट्रक्चर सिविल इंजीनियर था जो बिल्डिंग विल्डिंग बनाता है, तो उसका स्ट्रक्चर बनाया और ब्रिटिश गवर्नमेंट को दिया, ठीक है। ब्रिटिश गवर्नमेंट बहुत खुश हुआ, इसको इनाम भी मिला वहाँ पे, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट इससे बहुत ज़्यादा खुश था, इसका प्रमोशन भी किया वहाँ पे। और इस ऑटोमेटिक न्यूक्लियर पावर स्टेशन का नाम बाद में, बाद में क्या, उसी समय जब बन गया, स्ट्रक्चर दिया था, उसके बाद जब बन गया उसको हिंकले न्यू, न्यूक्लियर पावर स्टेशन कहते हैं, हिंकले न्यूक्लियर पावर स्टेशन, जो आज भी विद्यमान है, आज भी ये कार्यरत है, ठीक है। उस समय का सबसे बड़ा, अभी तो देखिए बदलते समय में बहुत बड़े बड़े आ गए, लेकिन उस समय में सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा, नॉट फॉर ब्रिटेन, दुनिया का सबसे बड़ा, ये ब्रिटेन में है दोस्तों, लंदन में, दुनिया का सबसे बड़ा, ठीक है। अब देखिए जब ये बनता है तो उन्नीस सौ उनहत्तर में ही एक दौरा होता है, पंडित जवाहरलाल नेहरू का एक दौरा होता है लंदन का, और उसे ये स्ट्रक्चर दिखाया जाता है इंडिया के, जब इंडिया के कोई इंजीनियर इतने बड़े काम कर रहे हैं, तो जब लंदन गया तो उसे पता चला कार्तिक उरांव के बारे में। तो कार्तिक उरांव ने, नेहरू जी ने क्या किया, इसको इनवाइट किया कि भाई आप आ जाओ, आप जैसे इंजीनियर का ज़रूरत हमारे जैसे गरीब देश में है, इस ब्रिटेन जैसे बड़े देश में बहुत सारे इंजीनियर हैं, आओ और सेवा दो और हमारा देश को आगे बढ़ाओ। तो इसके बाद से प्रभावित होके इन लौट के आता है कार्तिक उरांव अपना घर, मतलब रांची। तब गुमला रांची जिला में ही था, गुमला और रांची तब एक ही था, बाद में गुमला रांची से अलग हुआ है, तो लौट के रांची में आता है। और नेहरू इस मतलब इसका अपॉइंटमेंट कर होता है किसमें, H E C, heavy electronic corporation है हटिया में, है ना, उसमें, ठीक है, उसमें इसका अपॉइंटमेंट होता है दोस्तों। सुपरिटेंडेंट इसका पोस्ट होता है सुपरिटेंडेंट कंस्ट्रक्शन डिजाइनर, Superintendent construction designer, construction designer का पोस्ट मिलता है उसको। फिर इसका प्रमोशन होता है, फिर ये प्रमोशन होकर डिप्यूटी चीफ डिजाइनर बन जाता है, डिप्यूटी चीफ डिज़ाइनर, ठीक है। ये 1961 की घटना है दोस्तों, ठीक है। ये 1961 की घटना कि ये पहले ये बनता है और ये दोनों 1961 में तुरंत प्रमोशन हो जाता है एचईसी में, इसके कार्यकुशलता को देखते हुए, ठीक है। अब क्या करता है, जब ये एचईसी का मतलब बहुत बड़ा डिप्यूटी चीफ डिजाइनर, मतलब चीफ से थोड़ा सा नीचे, कुछ दिन बाद चीफ भी बन सकता था, वो एक, एक साल में इतना दूर पहुंच गया। लेकिन उन्होंने आदिवासियों की जो स्थिति देखा झारखंड में, उस स्थिति को देख के वो उसके भलाई के क्षेत्र में काम करना चाहा और एचईसी की नौकरी छोड़ दी, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या क्या, इक्कीस इंजीनियर थे, लंदन में ऑटोमेटिक न्यूक्लियर पावर स्टेशन बन, बनाया 1959 में। किसके निमंत्रण पे झारखंड झारखंड वापस आए? नेहरू से प्रभावित होकर उसके बातों को सुन के फिर उन्होंने एचईसी की नौकरी छोड़ी। ये सब चीज़ें एग्जाम में आते हैं। चलिए, एचईसी की नौकरी छोड़ी, उसके बाद वो इसमें आ गए, राजनीति में आ गए, कांग्रेस में, और कांग्रेस के बहुत बड़े लीडर बने धीरे धीरे, राजनीति राजनीति में आ गए, ठीक है। तो ये लोहरदगा सीट से चुनाव लड़े, ठीक है, लोहरदगा सीट से पहली बार जब चुनाव लड़े तो ये हार गए। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में पहली बार चुनाव लड़े कांग्रेस के सीट से, ये हार गए, ठीक है। फिर इसके बाद तीन बार ये एमपी रहे, ठीक है, लोहरदगा सीट से ही तीन बार ये जीते दोस्तों। एक सड़सठ, इकहत्तर, अस्सी, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ अस्सी, तीन बार ये चुनाव जीते। ये सब याद रखना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि क्या अब याद हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। ये इस सब की ज़बरदस्ती दीवार ना धकेलिए, ये तो समझाने के लिए बोला जा रहा है, क्योंकि तीन बार जीते, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कितने बार जीते? तीन बार जीते, ठीक है। जीतने के बाद जब हमेशा कांग्रेस की ही सरकार रही तो तीन बार जीतने वाला को तो हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई मंत्री पद मिलेगा। तो इसको दो मंत्री पद मिला था, इकहत्तर के समय में मिला था, एक राज्य मंत्री बनाया था, संचार मंत्री, ठीक है, ये राज्य मंत्री था, संचार राज्य मंत्री बोल सकते हो इसे, ठीक है, टेलीकम्युनिकेशन स्टेट मिनिस्टर, नो कि कैबिनेट मिनिस्टर। लेकिन जब दूसरी बार 1980 में जीत के आए तो इसको कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा दिया गया था, ठीक है। तो वो मंत्री का नाम था केंद्रीय पर्यटन एवं नागरिक उड्डयन मंत्री, नागरिक उड्डयन मंत्री, ठीक है। पर्यटन मतलब टूरिज्म, इसको इंग्लिश में ऐसे tourism and civil aviation, civil aviation मतलब हवाई जहाज का जो मंत्री होता है ना, हवाई जहाज का देखभाल करने के लिए वो मिनिस्टर इसको बनाया गया। ये इम्पोर्टेंट है, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। इसकी पत्नी का नाम था सुमति उरांव, सुमति उरांव, ठीक है। इतना मती है, इतने बड़े बड़े काम किया इसने, तो सुम-, सुमति इसके पास तो है ही। प्लस इसके माता और पिता का नाम याद रखना बहुत आसान है, ठीक है। देखिए इसका माता का नाम था बीरसी उरांव, ठीक है, बीरसी उरांव, और पिता का नाम था जबरा उरांव। देखिए बीरसी से आप बिरसा मुंडा याद रख लीजिए, इसका बाप मा, मा ये माता जी थी बिरसा और पिताजी जबरा उरांव। जबरा पहाड़िया को तो आप जानते ही होंगे, तिलका मांझी का ही नाम था जबरा पहाड़िया, तो पिता का नाम इससे आप कनेक्ट कर सकते हो। पिता जबरा पहाड़िया मतलब तिलका मांझी और माता बिरसा मुंडा मगर बिरसी उरांव। इस तरह से आप कनेक्ट करके याद कर सकते हो। देखिए इन्होंने और काम क्या क्या किया, इसका क्या योगदान है जो इतना फेमस है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो गया है झारखंड एग्जाम के लिए, तो इसके कामों के ऊपर भी हम जाएंगे। देखिए इसका पहला काम क्या था, उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में भूदान आंदोलन झारखंड में जोरों से था, भूदान आंदोलन, ठीक है। इस भूदान जमीन से रिलेटेड आंदोलन था। इस भूदान आंदोलन के दौरान जो झारखंड के आदिवासी अनुसूचित जनजाति जो एकदम निचले तबके के आदमी थे, उन लोगों की ज़मीन कौड़ियों के भाव से बिकने लगा, एकदम कम भाव में ज़मीन खरीदने लगे लोग। तो इस और बहुतों ने बेच दिया, जिसके वजह से बहुत से आदिवासी अनुसूचित जाति ये सब बेघर हो गए। तो इन्होंने उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में गुहार लगाया किससे, इंदिरा तत् उन्नीस सौ अड़सठ में गुहार लगाया तत्कालीन प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी से। इंदिरा गांधी से अपील किया कि भाई ऐसा हो रहा है कि हमारे आदिवासी यहाँ के हरिजन यहाँ के ये हो रहे हैं, भूमिहीन हो रहे हैं और हो भी गए हैं बहुत। तो इंदिरा गांधी ने इस बात पर ध्यान दिया और भूमि वापसी अधिनियम पास कराया, ठीक है, भूमि वापसी अधिनियम अधिनियम इस तहत जिस आदमी का ज़मीन कौड़ियों के भाव में बिक गया था ना, उस आदमी को इस अधिनियम के तहत अधिकार दिया था कि वो रिटर्न बैक कर सकता है जिसको बेचा था उससे, और रोक लगा दिया कौड़ियों के भाव से ज़मीन अब नहीं बिकेगा। तो एक काम क्या किया उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में भूमि वापसी अधिनियम, ठीक है। नाइनटीन फिफ्टी नाइन में बताया था मैंने, वहाँ शायद नाइनटीन सिक्सटी नाइन अगर मैं लिख दिया हूँगा बताते समय तो उसको करेक्ट कर लीजिएगा। नाइनटीन फिफ्टी नाइन में इसका ये काम हुआ था।
न्यूक्लियर पावर स्टेशन जो था लंदन में, nuclear power station, nuclear power station जो लंदन में था, जिसको कहते थे हम लोग हिंकले पावर स्टेशन, वो उन्नीस सौ हिंकले पावर स्टेशन। ये अगर मैं वहाँ पर उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी नाइन लिख दिया था, मुझे याद नहीं आ रहा, मैं डेट में बड़ा कंफ्यूज होता हूँ दोस्तों, तो उसको काट के 1959 को लिख ली, ये ये सही है। उसके बाद क्या काम किया इन्होंने, ट्राइबल सब प्लान दिया। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि झारखंड का ट्राइबल सब प्लान किसने दिया, ठीक है, tribal sub plan, tribal sub plan, ये सब प्लान क्या है दोस्तों, ये ट्राइबल सब प्लान का मतलब देखिए प्लान का ही एक सब मतलब एक सब भाग, मतलब प्लान को कैसे इम्प्लीमेंट करना है ये सरकार को सुझाव दिया और इसको सरकार ने अडॉप्ट भी किया। सब प्लान मतलब झारखंड जो विकासवादी कार्यक्रम चलाएगा उसमें आदिवासियों और हरिजन की भागीदारी होना ही चाहिए और कैसे उसका भागीदारी हम लोग निश्चित करेंगे, उस चीज़ का प्लान दिया था इसने, ट्राइबल सब प्लान, और गवर्नमेंट में अडॉप्ट किया है इस प्लान को। अब आजकल जो देखते हो ना, कोई भी प्लान हो रहा है उसमें स्पेशल सी जगह, स्पेशल पैकेज रिजर्व रहता है आदिवासी और अनुसूचित जनजाति का, तो ये सब ट्राइबल सब प्लान का then है। तो ये दूसरा काम। तीसरा काम इसने क्या किया, बिरसा कृषि विश्वविद्यालय, आपने सुना हो एक झारखंड का एक कृषि यूनिवर्सिटी एक ही है रांची में, जिसे बिरसा कृषि विश्वविद्यालय कहते हैं। तो इस विश्वविद्यालय, इसका फाउंडेशन भी इसी ने किया। इसका फाउंडेशन मतलब इसका संस्थापक भी ये था, यही है, ठीक है। और इसका काम क्या है दोस्तों, इसका एक काम है कि जो झारखंड में हाई कोर्ट, जो झारखंड का हाई कोर्ट तो 15 नवंबर 2000 से वो हाई कोर्ट हुआ, 15 नवंबर 2000 से वो हाई कोर्ट हुआ, ठीक है। उससे पहले भी तो वो बिल्डिंग थी, उससे पहले वो बिल्डिंग थी, तो उस बिल्डिंग का बिल्डिंग क्या था, उससे पर खंडपीठ था वो, वो क्या था, खंडपीठ या बेंच, इंग्लिश में से बेंच कहते हैं। किसका खंडपीठ था, पटना हाई कोर्ट का खंडपीठ, पटना हाई कोर्ट का खंडपीठ था। तो ये खंडपीठ जो बनाया दोस्तों, ये बनाने में इसका अहम योगदान है, ठीक है। तो ये खंडपीठ कब बना था, देखिए इसको भी बताने के लिए दो चीज़ दो चीज़ बताना पड़ेगा। अब इससे पहले सर्किट बेंच बना था, सर्किट बेंच जो रांची में सर्किट बेंच कोर्ट का, पटना हाई कोर्ट का सर्किट बेंच बना था उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। फिर यहाँ पे उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में परमानेंट बेंच बना, परमानेंट बेंच बना, ठीक, परमानेंट बेंच बोले तो सर्किट बेंच का मतलब हो गया उन्नीस सौ बहत्तर और उन्नीस सौ छियासी। सर्किट बेंच का मतलब कि पटना हाई कोर्ट का कभी मन हो कोई स्पेशल ओकेजन में कोई भी सुनवाई, एक दो सुनवाई कभी कभी सर्किट बेंच में होगा, ये था। लेकिन यही उन्नीस सौ छिहत्तर में परमानेंट बेंच बन गया कि उस एरिया के झारखंड रांची एरिया के संथाल परगना एरिया के मैक्सिमम केस का निपटारा वहीं पे हो जाएगा, उसको परमानेंट बेंच बना दिया उन्नीस सौ छिहत्तर में। बाद में ये पंद्रह नवंबर दो हज़ार चार में यही खंडपीठ ही हमारा हाई कोर्ट बन गया। तो इस, इसको बनाने के लिए हमारा हाई कोर्ट, रांची हाई कोर्ट बनाने के में अहम योगदान है, ठीक है। और सबसे बड़ा योगदान है दोस्तों, सबसे बड़ा अखिल भारतीय आदिवासी विद्यार्थी परिषद, अखिल भारतीय आदिवासी विद्यार्थी परिषद। देखिए उन्नीस सौ सड़सठ में जब चुनाव ये जीत गया था, पहला बार चुनाव उन्नीस सौ बासठ में हार गया था, लेकिन जब उन्नीस सौ सड़सठ में जीता था उसके जस्ट तुरंत मतलब उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में एक, एक आदिवासियों के कल्याण के लिए, डेवलपमेंट के लिए काउंसिल की स्थापना किया था दोस्तों। उस काउंसिल का नाम था अखिल भारतीय, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद। जितना भी क्वेश्चन अभी तक पढ़े ना, सबसे इम्पोर्टेंट ये है, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का स्थापना किसने किया? कार्तिक उरांव ने, और कब? उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। इसको इंग्लिश में कैसे लिखेंगे? इंग्लिश में दे दे तो कन्फ्यूज मत हो जाओ। ऑल, अखिल मतलब ऑल होता है हिंदी में। अखिल भारतीय या इंडियन लिखिए, इंडियन ट्राइब्स डेवलपमेंट काउंसिल किसने स्थापना किया? ये इंग्लिश में भी दे देता है, हिंदी में भी दे देता है, इसीलिए ध्यान रखिएगा क्वेश्चन को सेलेक्ट करने के लिए, ठीक है। देखिए कितना काम किया आदिवासियों को लेके, ठीक है, प्लस इसमें जो शेड्यूल्ड कास्ट है वो भी आ जाते हैं, तो इसलिए इसके दो उपनाम है दोस्तों, very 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 important question. इसके दो उपनाम है, एक आदिवासियों का मसीहा, लिख या एकदम इसे नोट कर लीजिए, आदिवासियों का मसीहा का मसीहा। दूसरा है छोटा नागपुर का काला हीरा, छोटा नागपुर का काला हीरा। यूट्यूब में अगर आप देखेंगे तो बहुत गोरा, यूट्यूब के फोटो में अगर देखिएगा, गूगल के फोटो में देखिएगा तो बहुत गोरा दिख रहा है, लेकिन था ये काला कलर का, छोटा नागपुर का काला हीरा, ठीक है दोस्तों।
तो ये दो नाम था इसका, आदिवासियों का मसीहा और छोटा नागपुर का काला हीरा। अब ऐसा घटना किया दोस्तों, इसके वजह से आपने कभी रांची गए होंगे तो रांची का भी पिस्का मोड़ तो एक जगह हुआ करता था पहले, अब पिस्का मोड़ का नाम चेंज कर दिया गया है, ठीक है। पिस्का मोड़ का नाम चेंज करके इनको करंट क्वेश्चन है ये, स्वर्गीय कार्तिक उरांव चौक नाम दे दिया उसको, कार्तिक उरांव मोड़ बोलिए या चौक बोलिए, मोड़ बोलिए, पिस्का मोड़ का नाम, ठीक है। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। और इसकी जो है एक, एक सपना माना जाता है अधूरा रह गया है, ठीक है, एक सपना इसका अधूरा रह गया। इसका एक सपना था कि एक यूनिवर्सिटी बने, ठीक है, शक्ति निकेतन यूनिवर्सिटी, ये इसका एक सपना था कि शक्ति निकेतन यूनिवर्सिटी बनाने का, ठीक है, एक सपना देखा था, ठीक है। ये छत्तीसगढ़ बॉर्डर में, छत्तीसगढ़ के बॉर्डर से टचिंग जो बाउंड्री था वहाँ पे रायडी बोल के जगह में, रायडी गुमला में ही है, रायडी में, ठीक है। कौन सा गांव, कोई टोली गांव का नाम था, मान-, मांझा टोटी, मांझा टोली गांव में, रायडी प्रखंड में मांझा टोली गांव में, यहाँ पे एक शक्ति निकेतन यूनिवर्सिटी बनाने का इसने घोषणा किया था और बहुत मतलब सपने संजोया हुआ था। बट उन्नीस सौ इक्यासी में क्या हो जाता है दोस्तों, ये जो संसद भवन होता है उसी की गैलरी में गिर जाता है, फिसल के गिर जाता है और गिरने के बाद घायल अवस्था में इसे Ram Manohar Lohia hospital, R M L hospital में एडमिट कराया जाता है दिल्ली में। दिल्ली में ही लोकसभा भवन है, उसी वहीं पे गिरा और वहीं पे हार्ट अटैक से इनकी मौत हो जाती है दोस्तों, हार्ट अटैक, ठीक है। तो इनसे रिलेटेड, कार्तिक उरांव से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आ सकते हैं दोस्तों, मैंने सारा क्लियर कर दिया आप लोगों का। तो आप मेरे वीडियो को पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो पार्ट फोर्टीन मैं किसी और व्यक्तित्व के लेके आऊँगा, इसलिए बेल बटन दबा लीजिए। धन्यवाद आप लोगों का।